बहुत सारी आजकल ऐसी बैंकें आ गई है जिनका पूरा कारोबार ऑनलाइन चलता है, जैसे Paytm payment bank, Airtel payment bank, F I money और भी बहुत सारी ऐसी बैंकें हैं जो केवल आपको ऑनलाइन सर्विस प्रोवाइड करती है। अब आपके मन में एक छोटा सा सवाल आता है कि यदि हमारे अकाउंट को हमको क्लोज करवाना पड़ गया तो अकाउंट क्लोज ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन? तो इसी प्रोसेस के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो भारत में जितनी भी ये ऑनलाइन बैंकिंग है, यानी Paytm payment bank, Airtel payment bank, इनका सारा काम ऑनलाइन ही होता है। तो यदि आपको अकाउंट क्लोज करवाना है तो आपको कहीं भी ब्रांच में विजिट करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि इनकी कोई फिजिकल ब्रांच ही नहीं है जहां पे आप जाके अकाउंट क्लोज करवाने की रिक्वेस्ट डाल सको। तो सारा काम ऑनलाइन ही होता है और आपको सात दिन के अंदर अकाउंट क्लोज भी करवा सकते हो इन सारी बैंकों में। इनका प्रोसेस बहुत ही आसान होता है। जैसे मैं आपको बताऊं पेटीएम पेमेंट बैंक का, तो आप इसमें चार दिन के अंदर अपना अकाउंट क्लोज करवा सकते हो। यदि मेरे विचार जानना चाहो तो ये काफ़ी अच्छी सर्विस है। यदि जिस बैंक में आपने अकाउंट ऑनलाइन ओपन करवाया है उसका अकाउंट भी ऑनलाइन ही क्लोज होना चाहिए। लेकिन जिनकी फिजिकल ब्रांच होती है वो ऐसा ऑप्शन नहीं देते हैं, क्योंकि अधिकतर लोग चलते ही अकाउंट क्लोज कर देंगे। तो इस कारण जिनकी फिजिकल ब्रांच होती है, जैसे S B I, P N B, UCO bank, H D F C, I C I, इनमें अकाउंट तो सब में ऑनलाइन ओपन होता है, लेकिन क्लोज करवाने के लिए आपको ब्रांच विजिट करना ही पड़ेगा। लेकिन जिनका अकाउंट ऑनलाइन ओपन होता है, जैसे Paytm payment bank, Airtel payment bank, Jupiter, F I money, इन सब में अकाउंट क्लोज करवाने का प्रोसेस पूरी तरीके से ऑनलाइन है। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, यदि चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।